NCERT द्वारा प्रस्तुत है कक्षा दो की Hindi की ध्वनि पुस्तक सारंगी।
पृष्ठ साठ, पाठ चौदह, मिलकर पढ़िए। शीर्षक बीज। मुझे एक बीज मिला, मैंने उसको गमले में डाला, मैंने उसे पानी दिया और बहुत सारी धूप। क्या यह पेड़ है? क्या यह झाड़ी है? क्या इसमें फूल होंगे? क्या इसमें फल होंगे? क्या यह लंबा ऊँचा होगा? क्या यह छोटा ही रहेगा? मुझे नहीं पता, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। लेखिका दीपा बलसावर। इस पृष्ठ पर एक चित्र दिखाया गया है, जिसमें एक बालक एक गमले में बीज को बोता हुआ नज़र आ रहा है। आसपास पानी देने का बर्तन और एक खुरपी रखी है, क्योंकि वो बाग में है तो पीछे पेड़ नज़र आ रहा है और ऊपर एक पक्षी उड़ता दिखाई दे रहा है। खोजें, जानें। किसी पुराने बर्तन या गमले में काले चनों को बोएँ। कुछ ही दिनों बाद चनों से हरे भरे छोटे-छोटे डंठल और पत्ते उगने लगेंगे। देखें उन्हें उगने में कितना समय लगता है और कितना पानी और धूप। पृष्ठ इकसठ।
बातचीत के लिए। एक, बीज कहाँ मिला होगा? दो, पेड़ और झाड़ी में कोई फ़र्क होता है क्या? तीन, कहानी में क्यों कहा गया है कि कोई फ़र्क नहीं पड़ता? चार, क्या आपने कभी बीज बोया है या किसी और को बीज बोते देखा है? पाँच, बीज बोने के लिए रिक्त स्थान, रिक्त स्थान और रिक्त स्थान की आवश्यकता पड़ती है। इन दिए गए चित्रों के नाम आपको रिक्त स्थान में लिखने हैं। छह, बीज में रिक्त स्थान भी लग सकते हैं और रिक्त स्थान भी।
इन दिए गए चित्रों के नाम आपको रिक्त स्थानों में लिखने हैं बच्चों। रंग भरिए। यहाँ पर बाईं ओर एक रंग बिरंगा मोर दिख रहा है और दाईं ओर एक मोर का चित्र नज़र आ रहा है। आपको इस दूसरे दिए गए मोर के चित्र को रंगों से भरना है।
सारंगी, वाचन स्वर बाबला कोचर और ममता मलकानी।